हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Class 10th का Worksheet, Worksheet नंबर 38 और Worksheet है फर्स्ट अक्टूबर 2020 का। आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं Worksheet नंबर 38। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी Worksheet नंबर 38 को सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। तो बच्चों आज का जो ये Worksheet है 38, यह लिया गया है सोशल साइंस से, सामाजिक विज्ञान से। और आज का जो हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं, यह ली गई है समकालीन भारत भाग 2 से। इससे पहले Worksheet में भी हमने पढ़ा था राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं, जिसमें हमने सड़क परिवहन के बारे में पढ़ा था कि किस प्रकार सड़क परिवहन जो है वह कम दूरियों के लिए ज़्यादा अच्छा है। हमने उसमें सड़क परिवहन की विशेषताएं पढ़ी थीं, किस प्रकार हम सड़क परिवहन के माध्यम से उबड़ खाबड़ जगह पे भी आसानी से चल सकते हैं, पहाड़ी इलाकाएं जो हैं उनमें भी सड़क परिवहन का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे रेल परिवहन के बारे में। जिस प्रकार सड़क परिवहन का अपना एक महत्व था, उसी प्रकार रेल परिवहन का भी अपना एक महत्व है। भारत में रेल परिवहन वस्तुओं तथा यात्रियों के परिवहन का प्रमुख साधन है। रेल परिवहन अनेक कार्यों में सहायक है, जैसे व्यापार, भ्रमण, तीर्थ यात्राएं व लंबी दूरी तक सामान का परिवहन आदि। एक प्रमुख परिवहन के साधन के अतिरिक्त पिछले 150 वर्षों से भी अधिक समय से भारतीय रेल एक महत्वपूर्ण समन्वयक के रूप में भी जानी जाती है। भारतीय रेलवे देश की अर्थव्यवस्था, उद्योगों व कृषि के तीव्र गति से विकास के लिए उत्तरदायी है। बच्चों, भारत में सबसे पहले 1853 में ट्रेन चलाई गई थी, जो मुंबई से थाने तक चलाई गई थी, मुंबई टू थाने। भारत में ट्रेन की आवाजाही क्यों शुरू हुई थी? तो बच्चों 1853 में भारत में अंग्रेज़ों का शासन था। अंग्रेज अपने प्रशासनिक कार्यों को सही तरीके से चलाने के लिए 1853 में पहली बार भारत में ट्रेन चलाया था। इससे उनका व्यापार जो था वह क्या हो गया था? आसान हो गया था।
तो अब यहाँ देखिए, कहा जा रहा है कि भारतीय रेल जो है वह एक साधन है। किस चीज़ का साधन है? तो वस्तुओं और यात्रियों के परिवहन का साधन है। अगर किसी को लंबी दूरी तय करनी है, किसी यात्री को लंबी दूरी तय करनी है, तो वह किससे जाना पसंद करेगा? वह जाना पसंद करेगा रेल से, क्योंकि रेल बहुत सारी सुविधाएँ प्रदान करता है और साथ ही इसका किराया भी कम लगता है। अब मान लीजिए किसी को दिल्ली से कन्याकुमारी जाना है, तो क्या वह रोडवेज़ लेगा? नहीं, वह किसका इस्तेमाल करेगा? वह करेगा रेल का इस्तेमाल। वह जाएगा रेल परिवहन से, क्योंकि रेल परिवहन जो है वह उसको सस्ता भी पड़ेगा और आरामदायक भी पड़ेगा। तो चलिए यहाँ हम कुछ इमेजेस देख करके इसको समझते हैं। तो बच्चों यहाँ इस इमेज को देखिए। इस इमेज में लोग क्या कर रहे हैं? रेल के द्वारा यात्रा कर रहे हैं। रेल की जो यात्रा होती है वह लंबी दूरी में बहुत ही आरामदायक यात्रा है। अगर लोगों को लंबी दूरी तय करनी है तो लोग क्या करते हैं? रेल की यात्रा करना पसंद करते हैं। क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि रेल परिवहन जो है इसमें किराया भी कम लगता है और लोग बहुत सारी सुविधाओं के साथ अपनी यात्रा कर पाते हैं। चलिए यहाँ मैं आपसे एक प्रश्न पूछती हूँ, आप उसका उत्तर हमें कमेंट में बताएं। अगर आप दिल्ली से पंजाब रेलवे के द्वारा जा रहे हैं, रेलवेज़ के द्वारा जा रहे हैं, तो आपको कितना किराया देना पड़ रहा है? आप हमें कमेंट में बताएं कि अगर आप दिल्ली से पंजाब जा रहे हैं तो रेल का किराया कितना होगा। अगर आप दिल्ली से पंजाब किससे जा रहे हैं? रोडवेज से जा रहे हैं, तो आप हमें कमेंट में बताएं कि आपको कितना किराया देना पड़ रहा है। इसके बाद आपको यह पता चलेगा कि रोडवेज आपके लिए सस्ता है या रेलवे। तो बच्चों लंबी दूरी के लिए जो है, लंबी दूरी का सफ़र अगर आप तय करते हैं तो लंबी दूरी के सफ़र के लिए रेलवे जो है वह बहुत ही अच्छा साधन है। इसमें आप बहुत ही कम कीमत में आराम से लंबी दूरी तय कर पाएंगे। दिल्ली से अगर कन्याकुमारी जाना है तो भी आप रेलवे का ही उपयोग करेंगे, ना कि रोडवेज़ का। रोडवेज़ जो है वह लंबी दूरी के लिए महंगा परिचालन है या कह सकते हैं महंगा परिवहन है, जबकि रेलवे सस्ता परिवहन है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ देखिए बच्चों, वस्तुओं को लाने और ले जाने के लिए सबसे अच्छा परिवहन कौन सा है? तो सबसे अच्छा परिवहन रेल परिवहन है।
क्योंकि अधिक से अधिक मात्रा में वस्तुएँ रेल परिवहन के माध्यम से एक राज्य से दूसरे राज्य में पहुँचाया जाता है। इससे व्यापार पे असर पड़ता है, इससे कृषि पे असर पड़ता है और यह हमारी आर्थिक विकास को भी क्या करता है, बेहतर बनाता है। अब जैसे यहाँ उदाहरण के तौर पर केरल में क्या उगाया जाता है? मसाले उगाए जाते हैं। सबसे अधिक मसाला केरल में होता है। अब मसालों का व्यापार सभी जगह किया जाता है। सबसे पहले केरल से मसाले मंगवाए जाते हैं, तो वो किस माध्यम से आता है? केरल से मसाले रेल के द्वारा लाया जाता है, क्योंकि जो हमारा सड़क परिवहन है इससे किसी भी सामान को लाने और ले जाने का लागत जो है वह अधिक होता है। हम हवाई जहाज़ से भी नहीं मंगा सकते क्योंकि उसमें भी लागत क्या होगा, अधिक होगा। इसीलिए सबसे सस्ता पड़ता है रेलवे, और हम रेलवे से अधिक से अधिक वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं और ला सकते हैं। और यहाँ एक बात और जान लीजिए कि अगर हम वस्तु सस्ते दरों पर एक राज्य से दूसरे राज्य में ले जाते हैं तो वह मिलता भी सस्ते दरों पर ही है। जैसे मसालों को लाने और ले जाने में मूल्य जो है वह कम लग रहा है, इसीलिए हमारे देश के सभी राज्यों में मसालों की कीमत जो है वह अत्यधिक नहीं है और सभी घर तक आसानी से पहुँच पा रहा है। तो चलिए कुछ इमेज देखते हैं जिसमें वस्तुओं को किस प्रकार रेल के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह लाया और ले जाया जा सकता है। बच्चों, इस इमेज को ध्यान से देखिए। इस इमेज में क्या दिखाया जा रहा है? यह एक गुड्स ट्रेन है, यानी मालगाड़ी। और मालगाड़ी में क्या भरा जा रहा है? यह मालगाड़ी है जिसमें यह माल जो है वह इसमें भरा जा रहा है। और एक बात ध्यान दीजिए कि जो ट्रेन होते हैं, जो गुड्स ट्रेन होते हैं, वह अधिक से अधिक वस्तुओं को एक साथ एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकता है। अगर हम रोडवेज़ का यूज़ करते हैं या हवाई जहाज़ का यूज़ करते हैं तो उससे कम से कम सामान ही एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाए जा सकते हैं। जबकि रेलवे क्या करता है, अधिक से अधिक सामानों को एक जगह से दूसरी जगह कम दर में पहुंचाता है।
और इसीलिए हमें भी यह कम दरों में ही मिलता है। तो बच्चों, इसीलिए यहाँ कहा गया है कि रेल परिवहन जो है वह अनेक कार्यों में सहायक है। जैसे हमने अभी देखा, व्यापार भी रेल परिवहन के द्वारा आसानी से किया जा सकता है। रेल परिवहन के द्वारा भारत के अनेक राज्य एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और इसी वजह से व्यापार भी अच्छा हो रहा है, देश का विकास भी अच्छा हो रहा है। अब जैसे किसी को भ्रमण करना है तो भ्रमण करने के लिए भी वह किसका इस्तेमाल करेगा? रेल परिवहन का। क्यों करेगा? क्योंकि रेल परिवहन जो है वह सस्ता पड़ता है किसके मुकाबले? सड़क परिवहन के। तीर्थ यात्राएं या लंबी दूरी पर जाना है तो इन सारी चीज़ों के लिए लोग रेल परिवहन का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, हमारे देश में रेल परिवहन 150 वर्षों से चल रहा है। मैंने आपको अभी बताया है कि सबसे पहली ट्रेन अठारह में चलाई गई थी। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई से लेकर के थाने तक। और क्यों चलाई गई थी? क्योंकि उस समय अंग्रेज़ों का शासन था और अंग्रेज अपने व्यापार में सहूलियत के लिए रेल परिवहन का इस्तेमाल किया करते थे। और उस समय रेल जो था वह किससे चलता था? तो भाप से चलाया जाता था। लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता गया, आज हमारा रेल किसके द्वारा चलाया जाता है? विद्युत के द्वारा चलाई जाती है। वक्त के साथ साथ रेलवे का विद्युतीकरण हुआ, हमारे देश की अर्थव्यवस्था का विकास हुआ, उद्योगों व कृषि में भी तीव्र गति से विकास हुआ और ये सब भारतीय रेलवे की वजह से ही संभव हो पाया है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ देखिए, लाइनों का गेज दिया हुआ है, रूट किलोमीटर में दिया हुआ है, वहन मार्ग किलोमीटर में है और कुल मार्ग किलोमीटर में दिया हुआ है। तो सबसे पहले बड़ी लाइन, बड़ी लाइन का गेज कितना होता है? 1.676। गेज का मतलब क्या होता है? तो यहाँ देखिए बड़ी लाइन का गेज क्या है? 1.676 मीटर, यानी बड़ी लाइन के बीच जो पटरियाँ होती हैं उनके बीच की दूरी 1.676 मीटर होता है। बड़ी लाइन की रूट दी हुई है यहाँ पे किलोमीटर में तिरसठ हजार चार सौ इक्यानवे। वहन मार्ग है इसका नवासी हजार पाँच सौ इक्यासी किलोमीटर और कुल मार्ग यह तय करती है एक लाख सत्रह हजार पाँच सौ साठ किलोमीटर की।
दूसरा है मीटर लाइन। मीटर लाइन की गेज कितनी है? 1.000, यानी इसके पटरियों के बीच में कितना का अंतर है? तो 1.000 मीटर का अंतर है। और यह और इसकी रूट कितने किलोमीटर तक फैली है? तो 3200 किलोमीटर तक। वहन मार्ग चौंतीस सौ बासठ किलोमीटर और कुल मार्ग सैंतीस सौ पचहत्तर किलोमीटर है। उसके बाद छोटी लाइन, छोटी लाइन के बीच पटरियों का जो गेज है वह कितना है, यानी पटरियों के बीच की जो दूरी है वह कितनी है? 0.762 और 0.610। तो यह है छोटी लाइन के बीच की गेज मीटर, यानी पटरियों के बीच की दूरी। अब देखिए बच्चों, जैसे जैसे वक्त बदलता जा रहा है, अब मीटर लाइन को और छोटी लाइन को बड़ी लाइन में कन्वर्ट करने के लिए योजनाएं बनाई जा रही हैं। छोटी लाइन का इस्तेमाल बच्चों पहाड़ी इलाकाओं में किया जाता है, क्योंकि पहाड़ी इलाकाएं जो होती हैं वह उबड़-खाबड़ होती हैं और उस पर पटरियां बिछाना आसान नहीं है, इसीलिए वहाँ छोटी लाइन का प्रयोग किया जाता है। और जनरली छोटी लाइन पे टॉयज ट्रेन चलाए जाते हैं। इसकी रूट कितनी किलोमीटर तक है? तो इसकी रूट है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर तक, वहन मार्ग सत्रह सौ बावन किलोमीटर और कुल मार्ग उन्नीस सौ एक किलोमीटर। अब देखिए सभी लाइनों की कुल रूट हो गई अड़सठ हज़ार चार सौ बयालीस और वहन मार्ग हो गया कुल चौरानवे हज़ार सात सौ पैंतीस और कुल मार्ग हो गया एक लाख तेईस हज़ार दो सौ छत्तीस किलोमीटर। तो यह आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। चलिए अब प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, भारतीय रेल किस प्रकार देश में समन्वय की भूमिका निभाती है? तो बच्चों चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। यहाँ देखिए पहले प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, यह देश के सभी राज्यों को आपस में जोड़ती है। रेलवे से देश का आर्थिक विकास होता है, इसीलिए ये आर्थिक विकास का महत्वपूर्ण साधन है। यह भारतीय सांस्कृतिक एकता का भी परिचायक है। कौन? रेलवे। इससे यानी कि रेलवे से कृषि एवं व्यापार दोनों में निरंतर विकास होता है। यह कच्चे माल को आसानी से उद्योगों तक पहुंचाता है और बंदरगाहों को उद्योगों से जोड़ता है। तो आप आंसर हमेशा पॉइंट में लिखा करें। पॉइंट में आंसर लिखना बहुत ही अच्छा होता है।
इसीलिए जब भी आप प्रश्नों के उत्तर दें तो कोशिश करें कि उसे पॉइंट में लिखें। दूसरा प्रश्न, रेल यात्रा से जुड़े अपने किसी अनुभव के बारे में लिखिए। अगर अभी तक आपने रेल में यात्रा नहीं की है तो परिवार के किसी सदस्य के रेल यात्रा के बारे में उनके अनुभव को लिखिए। तो बच्चों, क्या आप लोगों ने रेल यात्रा की है? अगर हाँ, अगर आपने रेल यात्रा की है तो आप हमें कमेंट में बताएँ कि आपका अनुभव कैसा रहा। मैंने रेल यात्रा की है, मुझे रेल यात्रा करना बहुत ही अच्छा लगता है। रेल यात्रा के दौरान जब हम रेल से यात्रा करते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है। जब आप रेल यात्रा करेंगे तो आपको हरे भरे खेत, लंबी लंबी कतारों से लगे हुए पेड़, नदियाँ, छोटे छोटे गांव, ये सारी चीज़ें मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं सारे दिन खिड़कियों के पास बैठे इन सारी चीज़ों को ही, प्रकृति के इस सुंदर दृश्य को ही निहारती रहती हूँ। और रात के समय सोने के लिए बहुत ही आनंददायक सीट होता है। जब ट्रेन चलती रहती है तब सोना बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इसी तरह अपने अनुभव को हमारे साथ साझा कीजिए, कमेंट करके बताइए। चलिए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, रेलवे किस प्रकार उद्योगों और कृषि क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देती है? हमें बताना है कि रेलवे जो है वह किस प्रकार उद्योग और कृषि क्षेत्र में बढ़ावा देती है। तो बच्चों, रेल माध्यम से ही क्या होता है, उद्योगों तक कच्चा माल पहुंच पाता है। कृषि में जो भी उपज होती है वह रेल के माध्यम से ही बाजारों तक पहुंचता है। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। तो यहाँ देखिए प्रश्न संख्या तीन का उत्तर आप इस तरह से लिखेंगे। रेलवे उद्योग और कृषि क्षेत्र में विकास को कुछ इस प्रकार बढ़ावा देती है। पहला, रेलवे कृषि को बाजारों से जोड़ती है। इससे उद्योगों को कच्चा माल कम लागत में उपलब्ध हो जाता है। रेलवे द्वारा कृषि प्रदेशों को रासायनिक खाद, बीज, मशीनें इत्यादि आसानी से उपलब्ध हो पाती हैं। या फसलों, डेयरी उत्पादों, फल, फूल और सब्जियों आदि के परिवहन में मदद करती है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय रेल से संबंधित कुछ नई घटनाओं का जिक्र कीजिए, जिसमें बुलेट ट्रेन, रेलवे का निजीकरण, रेलवे प्लेटफॉर्म पर उपभोक्ता शुल्क। तो बच्चों, अब कुछ दिनों में आप लोग बुलेट ट्रेन भी देखेंगे। अभी तो बुलेट ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद तक चलाई जाएगी, अभी चलाई नहीं गई है, लेकिन इसका जो निर्माण कार्य है वह चल रहा है। उसके बाद रेलवे का निजीकरण किया गया, कई नई रूट्स बनाए गए हैं।
अब देखिए, पहले लोगों को रेलवे का प्लेटफॉर्म टिकट नहीं लेना पड़ता था, लेकिन अब अगर आपके साथ अतिरिक्त लोग रेलवे प्लेटफॉर्म पे जाना चाहते हैं तो उनको क्या करना होता है, प्लेटफॉर्म टिकट लेनी पड़ती है। प्रश्न संख्या चार का उत्तर आप इस प्रकार लिखें। इन दिनों रेलवे में निम्नलिखित बदलाव आए हैं। पहला, पहले के मुताबिक अब सभी लाइनों का विद्युतीकरण किया जा रहा है, यानी पहले जो थी, जो ट्रेनें चलती थी वह किससे चलती थी, वाष्प से चलती थी, और अब किससे चलती हैं, तो विद्युत से चलती हैं। दूसरा, बुलेट ट्रेन सबसे तेज परिचालन वाली ट्रेन है, जिसका परिचालन सबसे पहले मुंबई से पुणे के बीच होगी, अभी हुई नहीं है बल्कि होने वाली है। तीसरा, अब सभी रेलवे लाइनों को ब्रॉड गेज में बदला जा रहा है। ब्रॉड गेज कहने का अर्थ यहाँ पे है बच्चों, बड़ी लाइनों में कन्वर्ट किया जा रहा है। उसके बाद पहली बार रेलवे का निजीकरण हो रहा है, जिसमें निजी रूटें होंगी, यानी बहुत सारी अतिरिक्त नई रूटें बनाई जा रही हैं। पांचवा हमारा है, अब हमें प्लेटफॉर्म और उपभोक्ता शुल्क भी देना पड़ता है। तो आज का ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें, ताकि हमारी वीडियो से उन्हें Worksheet नंबर 38 को सॉल्व करने में हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबका धन्यवाद।